नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एयरलाइन से आ रही आज की ज़रूरी खबरों में। तो पहली खबर की जानकारी यहाँ पर Air India से सामने आ रही है। Air India जो कि यूएस के लिए अपनी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को ऑपरेट करती है, अब Air India विंटर शेड्यूल में लगभग 60 उड़ानों को कैंसिल करने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, इन उड़ानों को इसलिए कैंसिल कर रही है क्योंकि इसके पास एयरक्राफ्ट की कमी हो रही है। Air India की जो भी एग्जिस्टिंग एयरक्राफ्ट है वो मेंटेनेंस में जा रहे हैं और ऐसे हालात में ये अपनी फ़्लाइटों को मजबूरन कैंसिल कर रही है। इसके अलावा दोस्तों, Air India को जो नए एयरक्राफ्ट मिलने थे उन एयरक्राफ्ट में भी देरी हो रही है, जिस कारण से अब इसको अपनी फ़्लाइटों को कैंसिल करना पड़ रहा है। इसके अलावा दोस्तों, अगली खबर की जानकारी चंडीगढ़ एयरपोर्ट से सामने आ रही है। तो चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें बढ़ाए जाने को लेकर हाई कोर्ट ने सिविल एविएशन मंत्रालय से सवाल पूछा है कि चंडीगढ़ एयरपोर्ट जो कि हरियाणा और पंजाब दोनों राज्यों की राजधानी में आता है, इस एयरपोर्ट से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें इतनी कम मात्रा में क्यों ऑपरेट हो रही है और इन उड़ानों की संख्या को बढ़ाने के लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं, ये सवाल हाई कोर्ट ने सिविल एविएशन मंत्रालय से पूछा है। इसके अलावा दोस्तों, एक और खबर की जानकारी सऊदी जाने वाले लोगों को लेकर ले लेते हैं। तो दोस्तों, Air India ने जानकारी शेयर करते हुए ये बताया है कि वो सऊदी के लिए अब सप्ताह में 24 नॉन स्टॉप फ्लाइट को ऑपरेट करने जा रही है। Air India इन उड़ानों को दिल्ली और मुंबई से सऊदी के जेदा और रियाद के लिए ऑपरेट करेगी। तो दोस्तों, ये थी इस वक्त की लेटेस्ट खबरें आप सभी लोगों के लिए, जिसकी जानकारी आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से मिली है।